देखिए Bootstrap की फ़र्स्ट वीडियो में जहाँ पे मैंने आपको इंट्रोडक्शन दी थी, वहाँ पे एक चीज़ बताई थी कि Bootstrap की हेल्प से वेबसाइट का लेआउट जो है वो बनाना काफ़ी ईजी होता है। वो ईजी क्यों होता है? क्योंकि उसके लिए Bootstrap के अंदर तीन क्लासेस आती हैं। सिर्फ़ आपको तीन क्लासेस ही यूज़ करनी है और उनको यूज़ करके आप किसी भी वेबसाइट का लेआउट रेडी कर सकते हैं। वो तीन क्लासेस कौन कौन सी हैं? एक है कंटेनर, एक है रो और एक है कॉल। इस वीडियो में हम दो क्लासेस करने वाले हैं, एक है कंटेनर और एक है रो। यहाँ पे जो कॉल क्लास है वो काफ़ी एडवांस क्लास है, इसलिए उसको मैंने आगे दो वीडियोस में समझाया है। तो ये अब देखते हैं कि कंटेनर क्लास का क्या मतलब है। यहाँ देखिए, मान लीजिए हमारे पास ये एक डिव है और इस पे हमने एक क्लास लगा दी कंटेनर। अब ये कंटेनर क्लास करती क्या है? जैसे हम किसी भी डिव पर कंटेनर क्लास लगाते हैं तो उसकी जो विड्थ है वो ऑटोमेटिकली हो जाती है 1140 पिक्सल और इसी के साथ जो जो ये डिव होता है वो ऑटोमेटिकली पेज के सेंटर में हो जाता है। मतलब कि उसका लेफ़्ट और राइट से जो मार्जिन है वो ऑटो हो जाता है ऑटोमेटिकली। इस क्लास का जो मेन यूज़ होता है, जब भी हम कोई वेबसाइट बनाते हैं उसका जो मेन रैपर होता है, मतलब कि मेन डिव, उस पर हम ये क्लास लगाते हैं। कंटेनर क्लास की तरह हमारे पास यहाँ पे Bootstrap के अंदर एक और क्लास होती है, उसको हम कहते हैं कंटेनर फ्लूइड। यहाँ पे जो कंटेनर फ्लूइड क्लास होती है, जब भी हम किसी डिव पर लगाते हैं तो ऑटोमेटिकली उस डिव की विड्थ जो होती है वो होती है हंड्रेड परसेंट। मतलब कि ये एक लिक्विड लेआउट में काम आती है। अगर आपको फुल विड्थ का कोई भी एक वेबसाइट का लेआउट बनाना है तो वहाँ पर हम इस क्लास का यूज़ करते हैं। और अगर आपको कहीं पर फिक्स्ड लेआउट का डिज़ाइन बनाना है तो वहाँ पर हम कंटेनर क्लास का यूज़ करते हैं। अब जो कंटेनर क्लास है वो हमेशा फिक्स्ड ही नहीं रहती है, वो रिस्पॉन्सिव भी होती रहती है। अलग अलग स्क्रीन के साइजेस के अकॉर्डिंग उसका साइज़ भी चेंज होता रहता है। जैसे वो हमेशा फिक्स नहीं रहता 1140 पिक्सल। अब यहाँ पर मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि Bootstrap के अंदर अलग अलग साइजेस डिफाइन है, स्क्रीन के साइजेस, जिसके अकॉर्डिंग जो कंटेनर की विड्थ है वो चेंज होती रहती है। आइए उसको समझते हैं। देखिए Bootstrap की सीएसएस के अकॉर्डिंग पाँच तरीके के अलग अलग ब्रेक पॉइंट्स होते हैं, जिसको हम कहते हैं extra large, large, medium, small या एक्स्ट्रा स्मॉल। ये जितने भी साइजेस होते हैं ये एक्चुअल में ब्राउज़र की विड्थ के साइजेस होते हैं। Bootstrap के अंदर इन अलग अलग पाँच तरीके के ब्रेक पॉइंट्स के लिए अलग अलग मीडिया क्वेरी लिखी गई है। उसी के अकॉर्डिंग जो हमारे कंटेनर की विड्थ है वो भी चेंज होती है। तो पहले मैं आपको बताता हूँ कि जो हमारा एक्स्ट्रा लार्ज साइज़ होता है इसकी क्या रेंज है। देखिए, अगर किसी मोनीटर की या लैपटॉप की स्क्रीन का साइज़ 1200 या 1200 से ज़्यादा है तो वो एक्स्ट्रा लार्ज में आती है। और अगर किसी स्क्रीन का साइज़ मोनीटर की या लैपटॉप का साइज़ 992 पिक्सल है या उससे ज़्यादा है और कहाँ तक है 1199 तक, मतलब कि ऊपर वाला जो साइज़ है हमारा एक्स्ट्रा लार्ज उससे एक कम तक, तो वहाँ तक जो रेंज होती है वो होती है लार्ज स्क्रीन की। इसके बाद हम बात करते हैं अपने मीडियम साइज़ की स्क्रीन की। इसकी जो रेंज है वो है 768 से लेकर 991 तक। हम मीडियम में बेसिकली वो वाले साइजेस सारे काउंट करते हैं जो टैब्स के लिए आते हैं। इसके बाद जो हमारा साइज़ आता है वो है स्मॉल साइज़।
स्मॉल साइज़ की जो रेंज होती है वो होती है 576 पिक्सल से लेकर 767 तक। इसमें भी बेसिकली टैब के ही साइजेस आते हैं, मगर वो वाले टैब्स जिनकी जो विड्थ है वो काफ़ी कम रहती है। और लास्ट में आते हैं हमारे पास एक्स्ट्रा स्मॉल साइजेस जिनकी जो विड्थ है 576 से कम होती है। इसमें बेसिकली जितने भी मोबाइल के साइजेस होते हैं, वो सारे इसी कैटेगरी के अंदर आते हैं एक्स्ट्रा स्मॉल के अंदर। तो यहाँ पर हमारे पास Bootstrap की जो सीएसएस वाली फ़ाइल है, उसमें ये सारी रेंज के अकॉर्डिंग अलग अलग मीडिया क्वेरी लिखी गई है। और इसी के अकॉर्डिंग ही हमारी जो कंटेनर क्लास होती है, उसकी भी साइज़ चेंज होता रहता है। देखिए एक्स्ट्रा लार्ज में जब हमारी कंटेनर की जो विड्थ होती है, वो होती है 1140 पिक्सल और लार्ज स्क्रीन में ये हो जाती है 960 पिक्सल और मीडियम स्क्रीन पर 720 पिक्सल, स्मॉल में 540 पिक्सल और एक्स्ट्रा स्मॉल में ऑटो मतलब कि जितना भी मोबाइल की स्क्रीन का साइज़ होगा, उसके अकॉर्डिंग कंटेनर की विड्थ भी उतनी ही हो जाती है। तो आइए शुरू करते हैं प्रैक्टिकल और मैं आपको दिखाता हूँ कि कंटेनर क्लास कैसे रिस्पॉन्सिव होती है और हम इसे कैसे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ देखिए वेब एडिटर के अंदर मैंने अपना वही फोल्डर ओपन कर लिया जिसको मैंने अपने पिछली वीडियो में क्रिएट किया था, लर्न Bootstrap. और यहाँ पर हमारे पास एक फोल्डर है जिसका नाम है सीएसएस। इसी के अंदर हमारी ये सीएसएस की फ़ाइल आ रही है जिसका नाम है bootstrap.css और ये हमारा फ़र्स्ट फ़ाइल है एचटीएमएल की जिसका नाम है फ़र्स्ट डॉट एच और यहाँ पर हमने जो हमारी Bootstrap की फ़ाइल है जिसे हमने अपनी पिछली वीडियो में डाउनलोड किया था, उसको हमने यहाँ पर इसे अटैच किया है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैं अपनी क्लास लगाने वाला हूँ कंटेनर। तो उसके लिए सबसे पहले मैं यहाँ पर कंटेनर क्लास मैंने लगा ली एक डिव पर, ये देखिए। अब इसके अंदर मैं कुछ लिख भी लेता हूँ। देखिए जैसे मैं इसके अंदर लिख लेता हूँ याहू बाबा। अब यहाँ पर मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, अगर आपको कोई भी अपना सीएसएस का काम करना है तो आपको एक अपनी अलग से फ़ाइल बनानी पड़ेगी, आप इसके अंदर चेंज मत करिए। तो उसके लिए मैं यहाँ पर अपनी एक फ़ाइल बना लेता हूँ, इसी को मैं डुप्लीकेट कर लेता हूँ पहले, और अपनी जो फाइल बनाऊँगा उसका नाम मैं रख देता हूँ जैसे स्टाइल डॉट सी ये देखिए, आपने जब भी अपनी कोई फ़ाइल बनानी है सीएसएस की तो उसको हमेशा Bootstrap वाली फ़ाइल के नीचे ही रखना है। ऐसा इसलिए, मान लीजिए अगर आप Bootstrap की कोई भी फ़ाइल की क्लास को ओवरराइट करना चाहते हैं, वो तभी ओवरराइट हो पाएगी अगर आपने अपनी वाली फ़ाइल उसके नीचे बनाई होगी। अगर आप अपनी इन पेज सीएसएस भी करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपको जो स्टाइल टैग लिखना है वो इस वाली फ़ाइल के नीचे ही लिखना है। तो ये वाली फ़ाइल जो मैंने अभी यहाँ पर नाम रखा है, इसको मैं क्रिएट भी कर लेता हूँ। यहाँ पर मैंने ये फ़ाइल बना ली, इसको मैं सेव कर देता हूँ और नाम रख देता हूँ स्टाइल डॉट सी ये देखिए, तो ये मेरी फ़ाइल बन चुकी है। अब मैंने जो ये कंटेनर क्लास बनाई है, इस पर ऑलरेडी विड्थ वगैरह लग चुकी है। मैं इस पर आपको यहाँ पर बॉर्डर लगा के दिखा देता हूँ।
यहाँ पर मैं बॉर्डर लगा रहा हूँ एट पिक्सल का, थोड़ा ज़्यादा लगा रहा हूँ, सॉलिड और ब्लैक। ये देखिए, यहाँ पर मैंने इसे एट पिक्सल का ब्लैक कलर का बॉर्डर लगा दिया है ताकि आपको जो कंटेनर है वो दिखने लगे। तो यहाँ मैं फ़ाइल को सेव करता हूँ। यहाँ पे हमें एक काम और भी करना होगा। देखिए, जब भी हम कोई भी ऐसी वेबसाइट बनाने जा रहे होते हैं जिसको हमने बाद में रिस्पॉन्सिव भी बनाना है, तो उसके लिए हमें यहाँ पर एक टैग और लगाना होता है जिसको हम कहते हैं मेटा टैग, और उसकी वैल्यू यहाँ पे लेनी होती है व्यू पोर्ट। तो वो हमें कहाँ से मिलेगी मैं भी आपको दिखाता हूँ। यहाँ देखिए, वेब ब्राउजर के अंदर मैंने bootstrap की जो ऑफिशियल वेबसाइट है गेट bootstrap डॉट कॉम उसको ओपन कर लिया। अब यहाँ पे जाके मैं इस लिंक पे क्लिक करूंगा जिसका नाम है गेट स्टार्टेड। इस पेज के ओपन होने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, मैं इसको थोड़ा सा स्क्रॉल करूंगा और यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा स्टार्टर टेम्पलेट। मतलब कि जब भी आपको bootstrap को यूज करके कोई टेम्पलेट रेडी करना है तो इसका स्टार्टअप ये सिंटेक्स है, इसको आप सीधा कॉपी करके भी वहां पे पेस्ट कर सकते हैं। तो मैंने ऑलरेडी बेसिक सिंटेक्स वहां पे लिखा हुआ एडिटर के अंदर, मेरे को जस्ट यहाँ पे एक ही चीज कॉपी करनी है जिसका नाम है मेटा टैग व्यू पोर्ट। मैं इस पूरी लाइन को कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर आकर टाइटल टैग के नीचे इसे पेस्ट कर देता हूँ। ये देखिए, अब इस लाइन का मतलब क्या है मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। वैसे मैं मेटा टैग से रिलेटेड एक डिटेल में वीडियो बनाऊंगा, मगर यहाँ पर मैं इसके बारे में थोड़ा सा आपको बता रहा हूँ। देखिए, मेटा टैग है, यहाँ पर हम ले रहे हैं व्यू पोर्ट। इसमें अलग अलग नेम्स आते हैं मेटा टैग के अंदर कि आप जो मेटा टैग बना रहे हैं किस चीज़ से रिलेटेड बना रहे हैं। तो हम जो ये चीज़ बना रहे हैं ये बना रहे हैं व्यू पोर्ट। व्यू पोर्ट हमारी वो चीज़ होती है जितने हिस्से में हमारी वेबसाइट जो है एक स्क्रीन के अंदर दिख रही होती है, चाहे वो मोबाइल की स्क्रीन हो, चाहे टैबलेट की, या फिर कंप्यूटर या लैपटॉप की। और इसके अंदर हमने यहाँ पर अलग अलग वैल्यू पास की है। देखिए, कंटेंट के अंदर सबसे पहले हमने यहाँ पे वैल्यू पास की है width is equal to device width. इसका क्या मतलब होता है, मैं यहाँ पर वेबसाइट के कंटेंट को ये बता रहा हूँ कि जो भी कंटेंट है वो डिवाइस की विड्थ के अंदर ही रहे, या टेक्स्ट वगैरह जो भी है अगर वो वेबसाइट से बाहर जाने की कोशिश कर रहा है, मतलब कि मोबाइल की स्क्रीन से बाहर, तो वो उसके अंदर ऑटोमेटिकली फिट हो जाए। इसके बाद जो हमने यहाँ पर दूसरी वैल्यू ली है जिस, जिसका नाम है यहाँ पर इनिशियल स्केल। बेसिकली दो चीज़ें हो सकती हैं कंटेंट से रिलेटेड, या तो जूमिंग या जूम आउट। तो जूमिंग के लिए हम यहाँ पर पहले से उसे जूम करके रख देते हैं वन रेशो पे। वन मतलब कि एक्यूरेट, जैसे हमें कंप्यूटर की स्क्रीन पर या लैपटॉप की स्क्रीन पर जैसे वेबसाइट का कंटेंट दिख रहा है, बिल्कुल वैसे ही उतने ही जूम लेवल अगर हम सेट करना चाहते हैं मोबाइल या टैबलेट की स्क्रीन पर, तो हम ये वाली वैल्यू यूज करते हैं। और इसके बाद यहाँ पर है shrink to fit is equal to no. देखिए, इसका क्या मतलब होता है, अगर हम कोई भी बहुत चौड़ी वेबसाइट बनाते हैं और अगर वो रिस्पॉन्सिव ना हो तो एक्चुअल में होता क्या है, अगर आप उसे अपने मोबाइल की स्क्रीन पर देखेंगे तो उसका जो फॉन्ट है, उसकी जो इमेजेस हैं, वो सब कुछ श्रिंक हो जाता है, वो छोटा छोटा हो जाता है। और अगर आप चाहते हैं कि वो श्रिंक ना हो तो उसके लिए आपको ये वाली वैल्यू यूज करनी होती है, श्रिंक टू फिट नो।
अगर आप ये वाली लाइन नहीं भी लगाएँगे, तभी आप अपने Bootstrap का जो ये कंटेंट है, इसको चेक कर सकते हैं, मगर वो मोबाइल की स्क्रीन पर और टैबलेट की स्क्रीन पर सही से वर्क नहीं करेगा। तो मेरा सजेशन यही है कि जब भी आप कोई भी रिस्पॉन्सिव वेबसाइट बना रहे हो तो इस लाइन को ज़रूर अपने वेब पेज के अंदर ऐड कीजिए। तो यहाँ पर मैंने इस फ़ाइल को सेव किया। अब मैं एक बार आपको ब्राउज़र में चेक भी करा देता हूँ। यहाँ देखिए मैंने वेब ब्राउज़र के अंदर अपनी फ़ाइल ओपन कर ली है फ़र्स्ट डॉट एच अब मैं इसको पेज को रिफ्रेश करता हूँ। ये देखिए देखिए जैसे मैंने डिव पर कंटेनर क्लास लगाई थी तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर आप देख रहे हैं वो पेज के सेंटर में हो चुका है और उसको एक विड्थ भी लग चुकी है। अब ये विड्थ कितनी है, इसको भी मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। मैं यहाँ पर राइट क्लिक करता हूँ और यहाँ पे इंस्पेक्ट। यहाँ देखिए इंस्पेक्ट करने से यहाँ पर आपके पास गूगल का वेब डेवलपर टूल बार ओपन हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर मैं इसकी सीएसएस दिखाता हूँ। आप यहाँ पे देखिए ध्यान से, यहाँ पर कंटेनर की जो विड्थ है वो दिखा रहा है 1140 पिक्सल। मैंने आपको बताया था कि एक्स्ट्रा लार्ज स्क्रीन पर जिसका साइज़ है 1200 या 1200 से ज़्यादा, तब कंटेनर की जो विड्थ रहेगी वो रहेगी 1140 पिक्सल। अब देखिए मैं इसको कम करता हूँ। मैं यहाँ से अगर आपके पास कुछ इस तरीके की स्क्रीन ना ओपन हो रही हो तो इसको कैसे ओपन करना है? देखिए यहाँ पर एक मोबाइल और टैबलेट का साइन है, जो भी मेरा ब्लू रखा है। अगर मैं इसको हटाता हूँ तो ये नॉर्मल फेस में आ जाता है, ये देखिए। और जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आपके सामने क्या होगा, यहाँ पर आपके पास ड्रैग एंड ड्रॉप करके स्क्रीन को साइज़ को कम करने वाला एक टूल ओपन हो जाएगा, ये देखिए। तो फ़र्स्ट टाइम जो ये ओपन होता है तो ये काफ़ी चौड़ा होता है, यहाँ पर आपको साइज़ भी दिख रहा है। देखिए ये 1200 से ज़्यादा है, जब ये 1200 से ज़्यादा होगा तो उस यहाँ पर कंटेनर की जो वेट है वो रहेगी 1140 पिक्सल। अब देखिए मैं यहाँ पर इसको कम करता हूँ, ये देखिए जैसे मैंने इसको कम किया तो यहाँ पर कंटेनर ने झटका मारा, मतलब कि उसकी विड्थ कम हुई है। तो देखिए अब इसकी विड्थ कितनी हो चुकी है कंटेनर की, यहाँ पे आपको दिखा रहा है 960 पिक्सल। और देखिए मगर मैं इसको और कम करूँगा तो देखिए यहाँ पर ये नया साइज़ आ गया, ये है मीडियम स्क्रीन। तो मीडियम स्क्रीन पे मैंने आपको बताया था जो कंटेनर की विड्थ है, ये देखिए कंटेनर लिखा हुआ उसकी मैक्सिमम विड्थ कितनी हो चुकी है 720 पिक्सल। और मीडियम स्क्रीन के नीचे जो सी स्क्रीन होती है वो होती है स्मॉल स्क्रीन। मैं अभी आपको कम करके दिखाता हूँ, ये देखिए यहाँ पर अब ये स्मॉल स्क्रीन आ चुकी है और यहाँ पर देखिए कंटेनर की विड्थ हो चुकी है 540 पिक्सल। आप देख रहे हैं कि जैसे जैसे मैं स्क्रीन का साइज़ कम कर रहा हूँ वैसे वैसे कंटेनर की विड्थ भी कम होती जा रही है। अब इसके बाद लास्ट स्क्रीन बची है वो है एक्स्ट्रा स्मॉल। तो देखिए जैसे मैं 500 से कम हुआ, ये देखिए यहाँ पर अब जो कंटेनर के जो बॉर्डर्स हैं वो बिल्कुल चिपक चुके हैं क्योंकि इसकी विड्थ हो चुकी है ऑटो। अब मैं जितना मर्जी कम कर लूँ, आप देख रहे हैं ऊपर से साइज़ 305 पिक्सल हो चुका है, मगर वो ऑटो ही चल रही है। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं कंटेनर की विड्थ दिखा रहा है हंड्रेड परसेंट। तो ये देखिए, तो इसका मतलब जो कंटेनर है वो ऑटोमेटिकली रिस्पॉन्सिव ही काम करता है, उसकी सीएसएस पहले से ही हो रखी है, आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे एक चीज़ गौर कीजिए, यहाँ पर जैसे ही मैंने कंटेंट डाला तो यहाँ पर लेफ्ट साइड से एक गैप आ रहा है। ये देखिए जो गैप होता है ये लेफ्ट और राइट साइड से दोनों से आता है। मैं आपको यहाँ पे चेक भी कराता हूँ। यहाँ देखिए कंटेनर के अंदर यहाँ पर लेफ्ट से 15 पिक्सल की पैडिंग दे रखी है और राइट साइड से भी 15 पिक्सल की पैडिंग दे रखी है और मार्जिन लेफ्ट और राइट से ऑटो कर रखा है। अब इसके बाद मैं आपको दूसरी क्लास दिखाता हूँ जो कंटेनर से मिलती जुलती है, जिसका नाम है कंटेनर फ्लूइड। तो देखिए यहाँ पर मैं एडिटर में आया और यहाँ पर कंटेनर की जगह बस मेरे को क्लास का नाम ही चेंज करना है, कंटेनर हाइफन फ्लूइड। अब ऐसा करने से क्या होगा, ये जो डिव है इसकी विड्थ जो है वो 100% हो जाएगी। मैं आपको फाइल को सेव करके ब्राउजर में चेक कराता हूँ। देखिए मैं यहाँ पर आया और मैंने फाइल को रिफ्रेश किया। यहाँ पर एक्चुअल में बॉर्डर नहीं आ रहा क्योंकि हमने यहाँ से जो विड्थ लगाई हुई थी वो कंटेनर क्लास पे लगाई हुई थी। मैं आपको उस पर बॉर्डर लगा के दिखाता हूँ। देखिए मैं यहाँ पर गया और मैंने यहाँ पर कंटेनर हाइफन फ्लूइड लिख लिया। ये देखिए मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ पर आकर फाइल को रिफ्रेश किया। ये देखिए आप देख रहे हैं यहाँ पर कंटेनर फ्लूइड लगाया। अब आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पर Bootstrap की क्लास जो हमने लगाई है वो यहाँ पर Bootstrap की फाइल भी दिखा रहा है। इसको जो विड्थ है वो ऑटोमेटिकली लग चुकी है 100%। इसमें पैडिंग भी आ रही है लेफ्ट और साइड से। आप देख रहे हैं यहाँ पर जो हमने याहू बाबा वर्ड लिखा हुआ है इसके लेफ्ट से स्पेस भी आ रही है और इसमें लेफ्ट और राइट से मार्जिन भी लगा हुआ ऑटो। तो यहाँ पर जो कंटेनर फ्लूइड क्लास हम तब यूज करते हैं अगर हमने फुल विड्थ की वेबसाइट बनानी हो, और जब भी हमें फिक्स विड्थ का एक लेआउट बनाना होता है तब हम हमेशा कंटेनर क्लास यूज करते हैं। अब इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ जो हमारे पास दूसरी क्लास है जिसका नाम है रो। तो यहाँ पर मैं इसे कंट्रोल जेड कर लेता हूँ और इसके बाद यहाँ पर भी आके कंट्रोल जेड। यहाँ देखिए यहाँ पर हमारे सामने एक वेबसाइट का डिज़ाइन है जिसमें एक हेडर आ रहा है, मेन्यू है, यहाँ पर कंटेंट का पार्ट है, साइड बार है और नीचे फुटर है। अगर इस तरीके का हम डिज़ाइन Bootstrap में बनाने की सोच रहे हैं तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, देखिए जो मेन सबसे बाहर डिव है जो आपको ब्लैक बॉर्डर में दिख रहा है, जो एक तरीके का सबका पेरेंट डिव है, उस पर हम क्लास लगा लेंगे अपनी कंटेनर। और कंटेनर से क्या होगा, अभी आपने देखा है कि उसको एक विड्थ लग जाएगी 1140 पिक्सल की और वो पेज के सेंटर में हो जाएगा। अब उसके बाद जैसे मैंने आपको बताया कि उसके बाद जो हमारी क्लास आती है उसका नाम है रो। अब रो बेसिकली काम क्या करती है, देखिए जितने भी यहाँ पर हॉरिजॉन्टली नए डिव्स आ रहे हैं उन सब पे हम रो क्लास लगाते हैं। कैसे? मान लीजिए जैसे हमने यहाँ पर हेडर शुरू करना है तो उसके लिए हम एक डिव लेंगे और उस पर एक क्लास लगाएँगे रो। फिर हम जैसे ये मेन्यू का पार्ट बनाना चाहते हैं तो उसके लिए भी हम एक डिव लेंगे, उस पर भी क्लास लगाएँगे रो। उसके बाद जैसे हमारे पास यहाँ पे ये कंटेंट का पार्ट आ रहा है और साथ में साइड बार आ रहा है तो इसके लिए भी हम एक डिव लेंगे, उस पर क्लास लगाएँगे रो। अभी इस रो के अंदर हम दो कॉलम लेंगे बेसिकली, कंटेंट वाला और ये लाइट ब्लू वाला, ये दोनों एक डिव के अंदर आएँगे। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं रेड कलर का एक डिव है, इसी पे हम अपनी क्लास लगाएँगे रो। और अगर इस तरीके के हम यहाँ पर डिव क्रिएट करना चाहते हैं अलग अलग विड्थ के, उसके लिए हमारे पास यहाँ पे एक अलग से क्लास आती है जिसे हम कहते हैं कॉल, जिसको हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। और लास्ट में आप देखिए जैसे हमारा ये फूटर वाला पार्ट है तो यहाँ पर भी हम एक डिव लेंगे और उस पर भी सेम ही क्लास लगाएँगे रो। तो आपने देखा कि जब भी हमें हॉरिजॉन्टली कोई नया एक एलिमेंट डालना है, या आप ये सोच सकते हैं डिव डालना है, तो वहाँ पर हमें क्लास लगानी होती है रो। रो का सिर्फ इतना ही काम होता है। मैं भी आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ। यहाँ देखिए मैं वेब एडिटर के अंदर आ गया, तो यहाँ पर जो हमने सबसे पहली क्लास लगाई थी वो थी कंटेनर। अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसके नीचे एक डिव ले लेता हूँ और उस पर क्लास लगा देता हूँ रो। ये देखिए, और यहाँ पर कुछ लिख भी देता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया रो वन। अब इसी लाइन को मैं डुप्लीकेट कर लेता हूँ और यहाँ पे लिख देता हूँ रो टू, फिर एक और लाइन ले लेता हूँ रो थ्री। अब मैंने देखी यहाँ पर तीन डिव लिए हैं और तीनों पे क्लास लगाई है रो, और इन तीनों पे मैं अलग अलग कलर भी दे देता हूँ। तो उसके लिए देखिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं यहाँ पर गया, मैं इसी लाइन को डुप्लीकेट कर लेता हूँ और यहाँ पे लिख देता हूँ रो, और यहाँ पर जो बॉर्डर का साइज़ है उसको कर देता हूँ फाइव, और यहाँ पे कलर चेंज कर देता हूँ रेड। ये देखिए ये कलर मैंने इसलिए दिया है ताकि आपको ईजिली पता लग जाए कि रो बेसिकली दिखती कैसे है। तो यहाँ मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ पर आकर मैंने फाइल को रिफ्रेश किया। ये देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं तीन अलग अलग डिव आ चुके हैं जिन पे हमारी ये रेड कलर का बॉर्डर भी आ रहा है। इन तीनों पर मैंने क्या लगाई है क्लास रो। तो जब भी मैं किसी डिव पर रो क्लास लगाऊँगा तो वो डिव जो होगा वो रिस्पॉन्सिव बन जाएगा और जिस कंटेनर के अंदर आ रहा होगा उसी के अंदर ही फिट रहेगा। अब मैं दोबारा से स्क्रीन के साइज को रिस्पॉन्सिव करके दिखाता हूँ। तो मैं यहाँ पर राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट करता हूँ और यहाँ पे थोड़ा सा नीचे करता हूँ। अब मैं आपको इसको स्क्रीन के साइज़ को कम करके दिखाता हूँ। अभी आप यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ जो कंटेनर है उसकी विड्थ आ रही है यहाँ पर 960 पिक्सल। इसका मतलब ये लार्ज स्क्रीन पे है। मैं इसको एक्स्ट्रा लार्ज में ले जाता हूँ। ये देखिए ये एक्स्ट्रा लार्ज बन चुका है। अब यहाँ पर मैक्सिमम विड्थ आ रही है 1140 पिक्सल। अब देखिए जैसे मैं इसे कम कर रहा हूँ तो जैसी कंटेनर की विड्थ कम हुई तो उसके साथ आप देख रहे हैं यहाँ पर रो की विड्थ भी उसके साथ ही कम हो रही है। ये देखिए दोबारा से कम किया मैंने और ये देखिए यहाँ पर ये स्मॉल स्क्रीन में आ चुका है। अब इसके बाद मैं छोटा करूँगा तो ये एक्स्ट्रा स्मॉल में आ चुका है। आप ऊपर साइज भी देख रहे हैं तो कंटेनर की विड्थ जो है बिल्कुल ऊपर आप साइज के साथ मैच कर सकते हैं।
ये देखिए तो यहाँ पर जो हम हम रो क्लास यूज़ कर रहे हैं, उसके अंदर कुछ सीएसएस की प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे मैं किसी रो पे क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पर हमारे पास, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये तो हमारी इनलाइन सीएसएस है जो हमने लगाई है, उसके साथ आप यहाँ पे देख रहे हैं जो भी रो क्लास होती है, उस पर डिस्प्ले फ्लेक्स लगा होता है। आप यहाँ पे देख रहे हैं, और इसका जो मार्जिन राइट से और लेफ़्ट से होता है वो होता है माइनस फिफ्टीन पिक्सल। और यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात भी मैं आपको बताना चाहता हूँ, देखिए जब भी आपको रो क्लास लगानी है वो हमेशा कंटेनर के अंदर ही लगानी है, ऐसा नहीं है कि आप कंटेनर से बाहर लगा रहे हो। तो यहाँ पे आपने देखा कि कैसे हम कंटेनर क्लास का यूज़ करते हैं और कैसे हम रो क्लास का यूज़ करते हैं। रो और कंटेनर का सिर्फ इतना यूज़ था। अब इसे नेक्स्ट वीडियो हम देखेंगे कि इस तरह के अगर हम यहाँ पर लेआउट में कॉलम्स बनाना चाहते हैं और उनको कुछ विड्थ देना चाहते हैं तो उसके लिए हम कैसे अपनी कॉल क्लास को यूज़ करते हैं। तो उस वीडियो को देखना मत भूलिए।